पहले हमारे हाँ मैं यूपी से हूँ तो कहायता है गुरु ब्रम्हा, गुरु विष्णु, गुरु देव महिश्वरा तो जो ये खांजर बैठे हैं वो साक्षात इसको जो है उसको बोडिलाइस करते हैं बहुत अच्छी अंग्रेजी तो नहीं है और आपने इतने अच्छ अच्छे वक्ताओं को सुना, in fact मैं वहाँ जो बैठा था तो मैं सूच रहा था कि कास ये पहले चदरबोहन साब की जो ये है ये मैंने सुनी होती किता अच्छा रहता, actually हम लोग साथ ही बैच के हैं बट इन्हें नहीं पता होगा because मैंने EUA लिया था, I was selected in IPS, 224 rank थी मेरी, तो उस समय से मैं खासकर इनके, इन्होंने जो लिखा है ब्लॉग, अपने पहली बार कैसे मेरे 109 थे और उसके बाद मेरे इस ये 146 थे तो उसके लिए I.S. का आपका बहुत बड़ा जोल रहा है sir, thank you, इसके लाबा एक disclaimer ये है कि जित्ता अच्छा अंग्रेजी मेरा दोस् उत्ता मैं नहीं बोल पाउंगा उसके लिए sorry, तो इससे निराश मत होना सब कर सकते है, I.S. का Hindi और English से बहुत ज़्यादा कुछ लिने देने का है नहीं, तो इसके बाद ये बाते हो रही थी motivation पे बैठा था, तो मुझे लग रहा था मुझे एक बार और लिखना चाहिए, ये लगता है कि 84 है, साइद भै, इतनी चीज़े मिल गई है, इतनी motivation मिला है, तो मुझे एक बार और साइद मतलब होता है न, आदमी motivate हो जाता है नहीं, अब तो कुछ करिए जान दम ले में, तो motivate हो गयता है, तो इस पे जैसे सर ने start किया, अब थोड़ा जो exam specific बाते हैं व अलग-अलग हैं, अलग-अलग रास्ते हैं, अलग-अलग रास्तों से सब कोई आता है और exam को qualify करता है, तो सब के approaches जो हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, जैसा कि बता रहते हैं सर कि कुछ लोग जो है introduction में बहुत अच्छे नहीं हैं, कुछ लोग body में lag करते हैं, कुछ तो यह जो आपका गोल है, IIS और IBS और IRS, जो भी है, यह आप अलग-अलग तरीकों से पहुंच सकते हो, बिल्कुल सही बात है, और जो आपकी अपरोच है, उसको आप रिफाइन करो, जैसे ऐसे में, जब आप स्टार्ट करते हो, तो आपको समझ आदा है कि हम पोयम लिखे है है, quotes लिखे है, कोई story लिखे है, क्या start कैसे करें, starting was, मेरे लिए तो बहुत बड़ा, मतलब, एक, जैसे, क्या करें, पहली attempt में, निया सोची नहीं पार था, क्या लिख हो, तो मैंने सिर्फ define करके, जैसे तैसे उसको complete करें, खतम किया था, तो, मतलब, ऐसा लिगता है, खतम और अप्रोच तो भही है, आप अलग-अलग कर सकते हैं, देखें, दो चीज़े हैं, प्रैक्टिस और हार्ड वर्क, तो ये दोनों तो बेसिक हैं, ये अंडरलाइंग चीज़े हैं, जो आपको करनी ही पड़ेंगी, यहां पर जितने लोग बैठे हैं, उसमें सायद ही ऐसा क कोई हो जो ये कहे, कि मैंने हार्ड वर्क नहीं किया है, सिंशर वर्क नहीं किया है, और प्रैक्टिस नहीं की है, तो ये चीज़े तो ज़रूरी है, और प्रैक्टिस का जैसा सर बता रहे थे कि हम लोग क्या सोचते हैं, कि इस बार ससी थरूर बनेंगे अगरेजी में, और एसी खुडव अग्रेजी की ज़रुवत नहीं है, मेरे जैसा बिहार बुर्ड का स्टूडेंट अगर आपके सामने यहां तो कहुंच गया है, तो आप यह कर सकते हैं, इसके अलावा कौन सा अटेंट चल रहा है, मैंने यह मुझे फस्ट अटेंट मेरा प्रिलिब्स नहीं लेकिन जो आईस की कसक थी वो चौथे अटेंट में पूरी हुई, और तो फ़र टाइम लगा, तो आप एक चीज में यह कहूंगा, जैसे जो मेरे जैसे हैं फर्स्ट अटेंट वाले, उनको तो सल्यूट, जो मेरे जैसे हैं चौथे अटेंट वाले, उनके लिए चौथे इनकेस अगर आप आईस IPS कुछ भी हो, तो आपने मनुबल को नहीं गिरने देना है आपको, आपको हमेशा जो है, वो UPS एक बहुत अच्छा चीज है इसमें, कि यह आपको फिर से बैक टो जीरो घुमा के लाता है, तो फिर से आपको रूट कर देगा आपकी घड़ी की चा मेजर फोकस है, मैंने यह चार अटेंट में बस यह ही सिखा है, कि प्रेक्टिस मेक्स अमें पर्फेक्ट बस यह लाइन बहुत बार सुनी थी, बद कर नहीं पाया था, तो यह करना है, जैसे आपको एक एक जामपल देता हूं, मैंने कैसे कैसे अप्रोच करता था, यह चार अट नहीं पर नहीं पर देता हूं, जैसे नहीं करना है आपको, अपने जैसे सर ने बताया, अचार महन गर्ग सर ने बताया आप लोग को, उस strategy को फॉलो करिए, क्या डिमांड है उसको समझेए, जो introduction words है वो भी आपसे कुछ मांगता है, और questions हमें इसा एक section की तर जो आपसे जो बाते कहीं गहीं हैं कि Mumbai, Delhi and Kolkada एक example दे रहा हूं, तो उसमें जो पहली जो चीज़ें यह address करिए कि यहाँ वहाँ नहीं होता, क्यों नहीं होता, वहाँ पर क्या factors है कि वहाँ नहीं हो रहा है, फिर दिली पर आईए, दिली में क्या नहीं है, उसके, उसमें क इन्होंने optimism, consistency and hope की बाती, यह परचा इसलिए मैंने बनाए क्योंकि मैं बहुत अच्छा याद नहीं कर पाता हूं, एक हौल उतना अच्छा है नहीं, तो इसलिए मुझे देखना पड़ रही है, तो मैंने optimism, consistency and hope, और इसके अलावा मैंने एक बहुत अच्छी बात कही थी जो मैं भी सफर करता था, जो people around yourself है, वो क्या सुचेंगे कि या तुम से नहीं हो पाएगा, तुम नहीं कर पाओगे, तुम्हारे बस कानी है, भगवान हमारे साथ नहीं है, तारे अच्छे नहीं है, ऐसा होता रहता है, यह हम normal humans हैं, हमें भगवान ने दिमाग दिया है, त पॉजिटिव के साथ साथ कुछ निगेटिव ही है, तो इसके लिए आप बिल्कुल परिशान नहों, यह फिलिंग्स आये, सुनिए, थोड़ी तर विचार करिये, और विचार करने के बाद उसमें खोमत जाईए, आगे बढ़ जाईए, उसको वहीं के रख दीजे, फिर अ अच्छा सुचता था कि निकालू, उसके बाद लगता था यार, मेरा last year जो था, किस subject में कम रहेंगा, फिर मैं अपने marks देखता था, उसके बाद फिर topper उठाता था, topper के मारे marks देखें, उसके बाद जो IS में last selected है, उसके marks देखें, फिर देखता था, इंटर्व्य में इस नहीं करना आपको, टाइम बहुत क्रूशल है, इस एक्जाम के लिए सिर्फ एकी चीज है टाइम, अप्रोच, रामबाण इलाज आपको मिल चुका है, उसको फॉलो करिए, और होते हैं, लेकिन ज्यादा इस पर वो नहीं करना है, जिस दिन आपका हो जाएगा उस दिन आपको मिल प्रण को पंडी जी थे हमारे हैं भोले शॉलो तो पहले ही बतायाएं थे थाव आपको, कि 700 जब आपको हो जब आपका हो जाएगा तो मिल नहीं के लिए गुट है और कि अपकाद दो ऐसे हैं, वो बोल देंगा अपका होगा ही नहीं, तो वो सब नहीं करना है, कि नहीं, वो देखना है आपको, वो करना पड़ेगा, और उसके अलावा, सोर्स ऑफ मोटिवेशन जैसे लोग बोलते हैं कि मैंने उनसे लिया, इनसे लिया, मुझे लगता है, अगर अपने आपको देखोगे, अपने पूरी लाइफ इस्ट्री को पढ़ोगे, तो ऐसे बहुत अच्छे ग्रूप में हो, अब बहुत अच्छी जगह हो, आप पहले से यह एक अचीजमेंट है आपके लिए, आप एक अच्छे इंसान तो अटलिस्ट बनी गया हो, तो अपने आप से मॉटिवेशन लीजे, और दूसरों तो लीजे ही लीजे, अपरोचे ले सकते हैं, और उसको अपने हिसाब से रिफाइन करके आपको काम करने की ज़रूरत है, अपने वाई को क्लियर रखिए, मैं क्यू बनना चाहता हूँ, आइस भोकाल के लिए नहीं बनना है, मुझे सर्विस के लिए जाना है, सर्विस के लिए, जैसे हमारे हां, यूपी बिहार मे सेल फूट्स और वेजिटेबल्स, तो ये सब हम लोग जहां से आपने हमारे हां, ये सब भोकाल नहीं, सर्विस के लिए जाहिए, मैं ग्रामीड परिवेश से हूँ, तो मुझे पता है क्या प्रोब्लम्स है गाउ में, चंद्रमोहन सर है, अनुराद सर है, मैडम है, तो इ अब तब तो क्या बात है, इंस्पेक्टर भी आता था, लगता था, यार, सभी में बहुत बड़े आद मिनगे, जैसे अन्पे की एकाडमी है हमारी, जैसे अंदर गुसा सब जीरो हो गया, बोले कि आप सबसे वो हो, उस्ताद भी सुबह उठा के दोड़ाता था, और कोई कुछ भी रिस्पेक्ट नहीं, कुछ भी नहीं, और यह जो ट्रेनिंग है, जो आपको, जब आप जाओ अंदर में, तो आपको बहुत सारी चीजे सीखने को मिलेंगे, उसके अंदर अपने अपने आप में रखे, कभी भी अपने आपको ऊपर नहीं समझना है, ग्राउंड हमेशा रखे, मांच देखे, कहां आपका छूटा है, उसको इंप्रूफ करने एकोशिश करिए, ऐसे में जैसे मैंने बताया, मेरा था, फिर जी एस में मैंने इंप्रूफ किया, तो वैसे और यह एक्जाम अनप्रेडिक्टिबिलिटी का है, आगे पीछे होता रहेगा, त बस मेहनत अपनी करते रहनी है, ऐसे राइटिंग बहुत इंपोर्टेंट है, मुझे जो सेलेक्शन या नहीं, जो मुझे आईएस बनने का वो था, उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले किया था, बिल्कुल प्रैक्टिस करें ऐसे को बिल्कुल भी, वो ना लें, हलाइट में इसको करना ही करना है, और इसके अलावा बस आपको लास्ट एक स्टोरी बदाता हूँ, मैं उसमें, आईटिस में था, एस्टाउडिनरी लीव का कॉंसेप्ट होता है वहाँ पे, तो मैंने लिया हुआ था, और मैंने कोचिंग नहीं की थी कहीं पर, क्योंकि मेरे पास स्टेज रहता था, तो उस समय मैंने फिर केस्जी में फोन किया था एक बार, गल्ती से लग गया था, तो नेट पे देखा, वो पेपर में आता था, तो मैंने फिर कॉल किया वहाँ पे, तो वहाँ पे मेरी बात तबरेश सर है यहाँ पे, फिर मैंने का चलो या, रैसे ही हो लोगा चलते हैं देखते हैं फिर शाम को वो था मेरा मॉक इंटर्व्यू था उसर के पास मैं गया और इससे पहले भी मैंने दो चार मॉक्स किया हुए थे दूसरी जगह जहां पर घुशने के बाद ही लगा रहे कहां घुश गया प्रतलब सीधे में रेल्वेज में था उसम करना है इसको इस पॉइंट करना इसे करना है तो और दूसरी बात समय देना उसमय क्योंकि आप शुकि आप जानते भी नहीं हो और जब आप लोग का भी आप बैठे हो यहां पर आपके अंदर बहुत आशाय होंगे कि कोई हमें हमें है कर दे कोई गाइड कर दे कोई सर की अच्छी बाती है कि he is not just a teacher he is a guide friend and philosopher ये तीनों चीज़ बताते हैं सर ये ये line मैंने वही से उठाया है सही पड़ा था सर इंगन पॉलेकर पड़ा था तो सर के साथ आपका वही है आपको हमेशा अच्छे से गाइड करेंगे he treat you very well इनका प है कहां आपका जो बैकिंग जो भी लैक है वो अच्छे से बदाते हैं सब कुछ बहुत बढ़िया रहता है सर के हां तो I will recommend कि जब तक आपका हो नहीं तब तक सर को बिल्कुल पगड़कर रखें और जब हो जाए तो तो भी पगड़कर रखें क्योंकि फिर बहुत सारी च रहेगा उनसे हमेशा आप मोटिवेशन या जो भी कहा हो हमेशा साथ रहेगी आपके बट गुरुजन भी उतने ही इपॉर्टेंट है गुरु लोग जो है उनसे आपको ड्यू रिस्पेक्ट और उनका पुरा आदर करें और उनसे सीखते रहें और इसके अलावा ज्यादा कुछ तो है नहीं अपने पास अभी सर लोग आएंगे रिशी है वो आपको बताएगा कि उसके लाइफ में क्या क्या संगर्स हैं तो संगर्स सब के पास हैं सब के साथ हैं हमेशा रहेंगी आप जब आई-एस बन जाओगे तो ऐसा नहीं है कि काम खतम बस ये तेड़ साल ह है दो साल पढ़ लो आई-एस बन गया है काम खतम ऐसा नहीं है वहाँ जाने के बाद इस चीज़ें और दूसरे तरह से चेंज होती हैं मैं भी यही सुचता था एक बार बन गया हो गया और जब पुलिस में गया अकैडमी में तो रात-रात पर जगना पड़ता था नाके प कोई पी के जा रहा है तो पकड़ के ब्रेथ अनलाजिसर टेस्ट करो और जो पीछे उस्ताद है मुझे तैरना नहीं आता था और रिशी केस में एक क्लिफ पे चढ़ा दिया बोला कूदना है तो मैं नीचे में का सर नहीं आता कैसे कूदना है तो यह सब चीजें ऐसा है औ अपने आपको और मॉटिवेट करना है कि हम फील्ड में जा के बहुत अच्छा करें चाहिए श्कूल बहुत बढ़िया बनाया होगा यूपी में मैंने तो यूट्यूब के देखा था चुकि इनको बनी पता है लेकिन है मेरे फ्रेंड भी है तो तो मैं यह देखता रहता तो ऐसी ऐसी चीजे आपको देख एपड़नी बढ़नी है आगे के लिए अचा करना है उपने समाज के लिए अचा करना है अपने वाϊ को अमिशाँ कर लेजे क्यों जाना चाहते है अगर आपका है तो आगे का जो वाट है हाउ है यह भी बहुत खेर हगा और यह से ही इतना सेक्रिफाइस कर रही है, यहां पर बैठी हुई आपके सामने, तो आपको इधर और जानी ज़रूरे हैं, इन से मॉटिवेशन लिजे, कितनी बड़ी बात है, इस एक्जाम के लिए इन्होंने इतना कुछ किया हुआ है, अनुमायम और कुछ लटामयम को हैं, अभी इन लोगों ने अचीव किया है, मतलब हम लोग से बहुत ही ज्यादा है, हमारे पास वैसी प्रॉब्लम नहीं थी और उतनी चुनौतिया नहीं थी, तो यह है, सब के पास चुनौतिया है, इसी माँगे बढ़ना है, और मैं अल्ला भगवान गुरुनानक जो भी हैं, सबसे जो कॉमन है, महनत, तरीका, वो सब आपको यहां पर बताया जा रहा है, और यहां बताया जाएगा आप जब के स्जिम आएंगे तो, तो इसी के साथ, जो हमारे जो जेनरल कंडिडेट्स नीचे बैठे हैं, और जो स्पेशल कंडिडेट्स जो उपर बैठे हैं, उन सब से जएलोंगा?